हेलो दोस्तों, tech os चैनल में आपका स्वागत है। video को लाइक और सब्सक्राइब और कमेंट ज़रूर करें। Deadlock इन hindi deadlock वो कंडीशन है जिसमें दो या दो से अधिक प्रोसेसर्स केवल एक रिसोर्स के लिए फाइट लड़ाई करते हैं, जिसके कारण कोई भी रिसोर्स को एक्सेस नहीं कर पाता है। दूसरे शब्दों में कहें तो deadlock वो स्थिति है जिसमें दो या दो से अधिक प्रोसेसर्स को अपने एग्जीक्यूशन पूरा करने के लिए रिसोर्स की आवश्यकता होती है, परंतु उन रिसोर्सेज को किसी दूसरे प्रोसेस के द्वारा होल्ड किया गया होता है, जिसके कारण प्रोसेस का एग्जीक्यूशन पूरा नहीं हो पाता। Deadlock operating system में होने वाली एक स्थिति है जिसमें कोई एक प्रोसेस प्रोसेस वेटिंग स्टेट में चली जाती है क्योंकि दूसरी प्रोसेस के द्वारा रिसोर्स को होल्ड किया गया होता है। उदाहरण के लिए माना दो दोस्त है और दोनों कंप्यूटर गेम्स खेलना चाहते हैं, जिसके कारण दोनों लड़ते हैं। एक के पास रिमोट कंट्रोल है तो दूसरे के पास गेम्स की सीडी है, जिसके कारण दोनों दोस्तों में से कोई भी नहीं खेल पाता है, लेकिन दोनों में से कोई भी कोऑपरेट करने के लिए तैयार नहीं है। यह स्थिति ही deadlock कहलाती है। चित्र के अनुसार हमारे पास दो प्रोसेसेस P1 तथा P2 हैं तथा दो रिसोर्सेज R1 तथा R2 हैं। इसमें रिसोर्स R1 जो है वो प्रोसेस P1 के साथ एलोकेट है और रिसोर्स R2 जो है वो प्रोसेस P2 के साथ एलोकेट है। परंतु प्रक्रिया को पूरी होने के लिए P1 को रिसोर्स R2 की आवश्यकता है, इसलिए वो R2 के लिए रिक्वेस्ट करता है, परंतु R2 पहले से ही P2 के साथ एलोकेट है। इसी तरह प्रोसेस P2 को अपनी एग्जीक्यूशन को पूरी करने के लिए R1 की आवश्यकता है, परंतु R1 तो पहले से ही P1 के साथ एलोकेट जुड़ा हुआ है। दोनों P1 तथा P2 एक दूसरे के रिसोर्सेज के लिए हमेशा वेट इंतजार करते रहते हैं। यही प्रक्रिया ही deadlock कहलाती है। Conditions of deadlock in Hindi deadlock की चार कंडीशन होती है जो निम्नलिखित है। म्यूचुअल एक्सक्लूजन होल्ड और wait no preemption circular wait one. Mutual exclusion इस स्थिति में कोई न कोई एक ऐसा रिसोर्स होता है जिसे प्रोसेसर्स के मध्य शेयर साझा ना किया जा सके। इसमें एक समय में केवल एक प्रोसेस ही रिसोर्स को यूज कर सकती है, अर्थात कोई दो प्रोसेस एक समय में एक रिसोर्स का प्रयोग नहीं कर सकते। टू होल्ड और वेट इसमें प्रोसेस एक रिसोर्स को होल्ड किए रहता है जबकि दूसरे रिसोर्स के लिए वेट इंतजार करता है।
थ्री नो प्रिएम्पशन वो रिसोर्स जो किसी प्रोसेस के लिए एलोकेट हो चुका हो, उसे जबरन किसी दूसरे प्रोसेस को एलोकेट नहीं किया जा सकता है। प्रोसेस अपनी मर्ज़ी से रिसोर्स को रिलीज़ करता है। फोर सर्कुलर वेट इस स्थिति में प्रत्येक प्रोसेस एक रिसोर्स के लिए वेट करता है जिसको दूसरे प्रोसेस ने हेल्ड किया रहता है। इसमें सभी प्रोसेस एक सर्कल के रूप में रिसोर्सेज का इंतज़ार करते हैं। इसलिए इसे सर्कुलर वेट कहा जाता है। Deadlock प्रिवेंशन deadlock को रोकना deadlock को प्रिवेंट करने के लिए हमें deadlock की ऊपर दी गई चार कंडीशंस में से किसी एक को होने से रोकना पड़ता है। तभी जाके हम deadlock को होने से रोक सकते हैं। म्यूचुअल एक्सक्लूजन यदि हम किसी रिसोर्स को शेयर कर सकते हैं तो हम म्यूचुअल एक्सक्लूजन को होने से रोक सकते हैं। परंतु हमारे पास बहुत सारे ऐसे रिसोर्सेज होते हैं जिन्हें शेयर नहीं किया जा सकता है, जैसे कि टेप ड्राइवर, प्रिंटर आदि। इसके कारण हम म्यूचुअल एक्सक्लूजन के द्वारा हमेशा deadlock को प्रिवेंट नहीं कर सकते। होल्ड और वेट यदि हम प्रोसेस को इसके एग्जीक्यूशन से पहले ही रिसोर्स एलोकेट कर दे तो हम होल्ड एंड वेट की कंडीशन को होने से रोक सकते हैं। परंतु इसका नुकसान यह है कि इससे डिवाइस का यूटिलाइजेशन बहुत कम हो जाता है। नो प्रिएम्पशन किसी प्रोसेस के द्वारा होल्ड किए गए रिसोर्स को रिलीज़ करके हम इस कंडीशन को होने से रोक सकते हैं। सर्कुलर वेट इस कंडीशन को रोकने के लिए हम प्रोसेस को घटते या बढ़ते क्रम में ही रिसोर्सेज एलोकेट कर सकते हैं। Deadlock अवॉइडेंस deadlock को अवॉइड करना deadlock प्रिवेंशन की एल्गोरिदम बहुत कम प्रभावशाली है क्योंकि इनसे डिवाइस का यूटिलाइजेशन और सिस्टम का थ्रूपुट कम होता है। परंतु हम deadlock को अवॉइड कर सकते हैं। Deadlock को अवॉइड करने के लिए हम बैंकर्स एल्गोरिदम का प्रयोग करते हैं। Deadlock डिटेक्शन deadlock को डिटेक्ट करना operating system resource scheduler का प्रयोग करके डेडलॉक्स को डिटेक्ट कर सकता है। रिसोर्स शेड्यूलर operating system की सभी प्रोसेसेस को एलोकेट किए गए रिसोर्सेज को ट्रैक करने में मदद करता है। इसलिए जब भी कोई deadlock होता है तो उसे एल्गोरिदम्स का प्रयोग करके सॉल्व कर लिया जाता है। Disadvantage of deadlock in Hindi deadlock के नुकसान इसके नुकसान निम्नलिखित हैं। इसके कारण प्रोसेस के एग्जीक्यूशन में देरी होती है। इसमें प्रोसेस को पता होना चाहिए कि फ्यूचर में उसे किस रिसोर्स की ज़रूरत होगी। इसमें प्रिएम्पशन आवश्यकता से अधिक बार होता है। Deadlock के लाभ, इसके लाभ निम्नलिखित हैं। यह स्थिति उन प्रोसेसेस के लिए अच्छी है जो सिर्फ़ एक कार्य को ही परफॉर्म करते हैं। डॉट डी डी लॉक अवॉइडेंस के लिए नो प्रिएम्पशन की आवश्यकता नहीं होती।
Thanks for watching the video.